स्टामलेकम मैं आपको वेलकम कहता हूँ कार्डियो टीवी चैनल के अंदर और मेरा नाम डॉक्टर नवीद आमध शेख है मैं इम्राज एकल्प से तालुक रखता हूँ इम्राज एकल्प का माहिर हूँ नेशनल इस्ट्यूट ऑफ कार्डियो एसकलर डिजीस के अंदर रिजिस्ट्रार के तोर पे अपनी ड्यूटी को सरा इंजाम दे रहा हूँ उसके साथ मैं पोस्ट ग्रेजूट स्टूट हूँ हारवर्ड यूनियूरस्टी के अंदर फाउंडेशन ऑफ क्लिनिकल रिसर्च में और इसके साथ साथ मैं पिछले साथ साल से एसीलिस और बीलिस का इंस्रॉक्टर हूँ है एक बहुत अच्छी पाकिस्तान की वन आफ दी फेमस का निरॉलिजिस्ट भी है और वो एक बहुत खूब स्वरत दिल रखने वाली खातून भी है हमारे साथ हैं डॉक्टर फोजिया सिदीकी अगाखान के अंदर अज प्रोफेसर आफ निरॉलिजी प्रैक्टिस कर रही है और इसके साथ साथ ये स्पेशलिस्ट हैं एपिलेपसी के अंदर भी और इसके साथ बहुत जबर्दस जो इनकी एक मूमेंट है जो नोगों ने प मालेकुम असलाम डॉक्टर नवीद आपके इंट्रॉडक्शन का शुक्रिया और बहुत खुशी हुई मुझे आपके साथ शुक्रिया में शुक्रिया मैं सबसे पहले तो हमें यह बताएं कि यह स्ट्रोक और फॉलिज यह फालिज होता क्या है यह किस बला का नाम है क्यू थोड़ा इसको हमें फैम माइने में बताएं कि क्या होती है अम देखें स्ट्रोक जो है ना असल में जिसको अर्दू में हम फालिज कहते हैं यह होता एक वक्त था कि हम लोग दिमाग और दिल को एक ही उसमें रखा करते थे कि दिल रुकिया तो सब कुछ रुकिया शायद सब्सक्राइफन चाइए लेशमें हो बॉड़ी को चर्णै बॉड़्िया को कौ नायहिक में पर्दू इन। तो जिस अरिया को वह फून चा रहा है वो एरिया कम करना बंद कर देगा अब फर्स करें वहां का एर यहुए तो हैरे इस करने को यह बलाकरक हो देगा तो हाथ काम करना बंद हो जाईगा, मफरूज हो जाएगा, और फालिच हो जाएगा, तो बैसिकली एक खास मेजर किसम स्ट्रोक की, जिसको आम इस्टलाहात में स्ट्रोक केते हैं, वो दिमाग की किसी शरीयान के बंद हो जाने की वज़े से होता है। लेकिन इसी तरह का फाल तो बिलाग हो गई अगर इसी तरह से अगर वो ब्लॉक नहीं बलके भड जाए और हैंडेज हो जाए तो भी एंड रिजल्ट वही होगा देखने वाले की वह फालेजिक होगा टीक है तो यानि कि वह बिलीदिंग की वजह से है यह अज़ा यह डिफरेंट होगी लेकिन एंड रिजल्ट वही होगा आउकम वही होगा तो मैडम यह बताएं कि जैसे हमारे आम सुनने वालों के लिए बहुत जरूरी है कि आखिर ऐसी क्या वजूहात होती है कि हमें फालिज नदर आता है या चाहे वो हैमरिजिक स्ट्रोक हो या वो इस और हम पहले हम ब्लोकेज पर बात करें तो हम लोग जब अलंकार लग था तो हम में एक निकनेम वह कि है होंगे से पुछ एक मसल मश्यूर है न साही ज़्यादा घुसाधा गौ सकता हिए जाने का जञा अई च्याइन होता है वह सॉल्टी प्रेशर नमच की जादा उस यह होता है पर आल डाइबटीज और ब्लड प्रेशर तो एक unfortunate चीज है कि जिसकी वज़े से और unfortunately developed countries में अगर यह कम हो रहा है तो Pakistan में इसकी शराफ बढ़ती जा रही है और मतलब I think 2000 में कुछ 3.5 million थी तो अब 13 million तक जा रही है जो latest वो देख रहे तो that's a lot of people so to your risk बहुत हाई हो जाता है इनके ब्लॉकने मिसके अलावा जाहिर है अगर डायेट में और इसके अलावा हमारे हां ये जो गुटका, निस्वार और भारी भी सिगरत और ये सब चीज़ें, इसका तो हमने देखा भी नहीं है कि इसकी वज़े से कितना इंसिडेंट हमारे हां जादा हो गया है, but this is a major cause, हुका, हुका, exactly, so this is also a major cause, smoking, smoking, smoking is a cause, age, age itself over 45 जो है, stroke का risk